हे गाइस, कैसे हैं आप लोग? Welcome to movie informer. तो दोस्तों, साइंस फिक्शन मूवियों का जब भी नाम निकल कर आता है तो ज़्यादातर हमारा रुख हॉलीवुड की तरफ बढ़ता है। और भाई बढ़े भी क्यों ना, क्योंकि हॉलीवुड ने काफ़ी अच्छी बेस्ट अमेजिंग साइंस फिक्शन मूवियाँ दी हैं फैंस को। और दूसरी तरफ अगर हम बात करें अपने इंडिया सिनेमा की, भले से हमारा India cinema science fiction movie के मामले में थोड़ा बहुत पीछे रहा हो, बट हमारे इंडिया सिनेमा में भी काफ़ी बेस्ट साइंस फिक्शन मूवियाँ बनी हैं जिन्हें ऑडियंस ने काफ़ी ज़्यादा पसंद किया है। और ये सब चीज़ें देखते हुए आज की इस वीडियो में आपका टॉप टेन इंडिया सिनेमा की साइंस फिक्शन मूवी के बारे में बताऊंगा और मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये लिस्ट पसंद आएगी। तो चलिए एक छोटे से इंट्रो के साथ वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों टेंथ पोजीशन पर आती है रावण, जो आई थी 2011 में। और रावण शाहरुख खान की सुपर हीरो मूवी थी। और रावण मूवी के बारे में ज़्यादा कुछ बात करने का कोई मतलब तो बनता है नहीं, क्योंकि फैंस ऑलरेडी इस मूवी के बारे में जानते हैं। और भले से रावण मूवी ने बॉक्स ऑफिस पर कुछ ज़्यादा खास कमाई ना करी हो, बट रावण एक अच्छी साइंस फिक्शन मूवी है, क्योंकि रावण की जो वी एफ एक्स वर्क थे ना उसको काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स मिला था, जिस वजह से रावण एक अच्छी साइंस फिक्शन मूवी कहलाई जाती है। और सच में अपने मैंने अपने चाइल्डहुड में रावण मूवी को काफ़ी ज़्यादा पसंद किया था और मुझे लगता मुझे उम्मीद है कि आपने भी पसंद किया होगा अपने चाइल्डहुड में। अगर कराया तो आपने कमेंट करके बता सकता है। तो चलिए बढ़ते हैं अगली लिस्ट पर। नाइन्थ पोजीशन पर आते हैं इरो मुरुगन, ए के इंटरनेशनल राउडी। और ये तमिल साइंस फिक्शन मूवी है जो आई थी 2016 में। और इरो मुरुगन में हमें लीड रोल में नजर आई थी नरेनित्रा। इसकी अगर मैं स्टोरी के बारे में बात करूं तो एक, एक साइंटिस्ट है जो क्रिमिनल साइंटिस्ट है जो ड्रग सप्लाई करता है कुछ अलग अलग ही तरीके से, और एक रॉ का एक्स एजेंट उस साइंटिस्ट को रोकता है। और कुछ इस वे में इसकी स्टोरी दिखाई गई है, काफ़ी अच्छी तरीके से दिखाई गई है, काफ़ी अच्छी साइंस फिक्शन मूवी भी लगेगी। अगर आपने इस मूवी को नहीं देखा है तो आप इस मूवी को जरूर देखिए, आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आएगी। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट पोजीशन पे। एट नंबर पर आती है इरांदा मुलगम, जो तमिल साइंस फिक्शन मूवी है। और इरांदा मुलगम में हमें लीड रोल में नजर आए हैं आर्या। और अगर मैं इस मूवी की स्टोरी के बारे में बात करूं, जो आर्या का कैरेक्टर है मधु, वो एक मैथमेटिशियन होता है जो किस वजह से सुसाइड करना चाहता है और फिर वो एक अलग ही दुनिया में पहुंच जाता है। और कुछ इस वे में इस मूवी की स्टोरी दिखाई गई है। सेवन नंबर पर आती है आई स्मार्ट शंकर, जो एक रिसेंट मूवी है जो अभी आई थी टू थाउजेंड नाइनटीन में। और ये एक action science fi fiction movie है जिसमें हमें लीड रोल में नजर आते हैं राम पोथिनेनी। और अगर मैं इस मूवी की स्टोरी के बारे में बात करूं, जो राम का कैरेक्टर है शंकर, उसके दिमाग दिमाग के साथ कोई छेड़खानी करता है, मतलब किसी और की मेमोरी उस शंकर के दिमाग में डाल देता है। और कुछ इस तरीके की इसकी स्टोरी दिखाई गई है, सच में काफ़ी ज़्यादा अच्छी है और फैंस ने इस मूवी को काफ़ी ज़्यादा पसंद भी किया था और साथ में ऑडियंस ने भी। तो चलिए बढ़ते हैं अगली पोजीशन पर। सिक्स नंबर पर आती है एंथिरन ए के ए रोबोट। और इस मूवी के बारे में कुछ भी बात करने का मतलब तो कोई बनता है नहीं, क्योंकि ऑलरेडी ऑडियंस इस मूवी के बारे में पहले से ही जानती है, तो इस मूवी के बारे में कोई बात करने का कोई मतलब जानता बनता है नहीं। और ये मूवी हमारी लिस्ट में सिक्स पोजीशन पर आती है साई फाई फिक्शन मूवियों में, इंडियन मूवियों में।
तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट पोजीशन पे। फिफ्थ नंबर पर आती है डिस्को राजा, जो इसी साल रिलीज हुई थी 2020 में। और डिस्को राजा एक Telugu action science fiction movie है, जिसमें हमें लीड रोल में नजर आए थे रवि तेजा। और अगर मैं इस मूवी की स्टोरी के बारे में बात करूं तो इसकी स्टोरी में कुछ इस तरीके से दिखाई गई है कि एक आदमी जो मर चुका है उसको फिर टेक्नोलॉजी से किस तरीके से जिंदा किया जाता है, कुछ इस वे में इस मूवी की स्टोरी दिखाई गई है। और अगर आपने ये मूवी नहीं देखी तो आप ये मूवी भी देख सकते हैं। तो चलिए बढ़ते हैं अगली पोजीशन पर। फोर्थ नंबर पर आती है क्रिस सीरीज। और क्रिस सीरीज के बारे में कोई बात करने का मतलब बनता है नहीं, क्योंकि आप ऑलरेडी इस मूवी के बारे में भी सब कुछ जानते हैं। और क्रिस सीरीज एक काफ़ी सक्सेसफुल सीरीज है और एक सुपर हीरो होने के बावजूद भी ये मूवी काफ़ी अच्छा बिजनेस कर लेती है बॉक्स ऑफिस पर। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट पोजीशन पर। थर्ड नंबर पर आती है टिक टिक टिक, जो आई थी 2018 में और ये Tamil science fiction action movie है। और इस ये मूवी की जो स्टोरी है वो स्पेस की स्टोरी है। जी हाँ, इस मूवी में हमें स्पेस एडवेंचर देखने को मिलता है और ये पहली इंडियन स्पेस मूवी है जो काफ़ी अच्छी स्पेस मूवी है, आपको देखनी चाहिए। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट पोजीशन पर। सेकंड नंबर पर आती है हॉलीवुड। जी हाँ, 2002 में आई भी मूवी हॉलीवुड, जो कर्नाटका मूवी थी और ये भी एक साइंस फिक्शन मूवी थी। और ये मूवी पहली इंडियन सिनेमा की पहली रोबोट मूवी थी, जिस वजह से आपको डेफिनेटली ये मूवी तो देखनी चाहिए कि पहली इंडियन सिनेमा की रोबोट मूवी कैसी मूवी थी। तो आपको ये मूवी जरूर देखनी चाहिए, दो हॉलीवुड मूवी जो आई थी 2002 में। तो चलिए बढ़ते हैं अपनी फाइनल पोजीशन पर। और फर्स्ट नंबर पर आती है 24, जो एक Tamil action science fiction movie है, जिसमें हमें लीड रोल में नजर आए थे सूर्या। और इस मूवी का कॉन्सेप्ट भी काफ़ी अच्छा है, क्योंकि इसमें जो सूर्या का कैरेक्टर है उसे एक वॉच मिलती है जिससे वो टाइम ट्रेवल टाइम ट्रेवल कर सकता है, मतलब समय के आगे पीछे जा सकता है। और काफ़ी यूनिक कॉन्सेप्ट है। और अगर आपने ये मूवी नहीं देखी तो आपको डेफिनेटली ये, ये मूवी ज़रूर देखनी चाहिए, काफ़ी अच्छी मूवी है। और सच में मुझे भी काफ़ी अच्छी लगी थी ये मूवी और इसका कॉन्सेप्ट भी। तो दोस्तों ये थी कुछ मूवियाँ जो आज आपको मैंने बताई। वैसे तो अभी इस लिस्ट में और भी बहुत सारी मूवियाँ रह रही हैं, बट उन सबको मैं आगे कवर करूंगा इस इस वीडियो के अगले पार्ट में। और दोस्तों अगर आपने इस इस वीडियो पे काफ़ी अच्छा रिस्पांस दिखाया तो उन सबके पार्ट भी जल्दी ही लाऊंगा। आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके आप अपना सपोर्ट भी मुझे दिखा सकते हैं और साथ ही में अपने दोस्तों को ये वीडियो शेयर करना तो बिल्कुल मत भूलिएगा, लाइक भी ज़रूर कर दीजिएगा और कमेंट करना तो भूलिए कभी। और जब सब्सक्राइब किया है तो साथ में बेल आइकन भी ज़रूर दबा दिएगा, क्योंकि उससे होगा ये कि अगर मैं कोई सी वीडियो पहले पोस्ट करूँगा तो उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेगी। तो दोस्तों मिलता हूँ अगली वीडियो में।